ताल के बारे में वैसे मैं आपको उसकी रूप रेखा उसकी डेफिनेशन उनके बारे में मैं आपको बता चुकी हूँ और हम एक ताल पहले कर भी चुके हैं जो की थी हमारी दादरा ताल आज हम मातराओं के अनुसार ताल का विबरन करेंगे आज हम चार तालों के बारे में बात करेंगे पहली एक जो ताल छे मातराओं की है जो की दादरा ताल है वो हम कर चुके हैं तो देर ना करते हुए हम शुरू करते हैं हमारी अगली ताल जिसका नाम है ताल कहरवा ताल कहरवा का परीचे देते हुए मैं आपको बताती हूँ कि ताल कहरवा के अंदर आठ मात्राई होती है उन आठ मात्राओं में चार-चार मात्राओं के दो आपके विभाग बनाये जाते हैं और इसके अंदर क्या होता है आपका पहली मात्रा पर क्या होता है सम होता है और पांचवी मात्रा पर आपकी क्या होती है खाली होती है फिर से एक बार आठ मात्राएं हैं चार-चार मात्राओं के दो आपके विभाग हैं और इसके अंदर पहली मात्रा पर आपका सम होता है और पांचवी मात्रा पर आपका खाली होता है अब बात ही आती है कि इसको बजाया कैसे जाता है तो इसको बजाने के लिए मैं आपको दिखा रही हूँ हथेली का प्रयोग करना पड़ेगा उंगलियों के टिप्स का प्रयोग करना पड़ेगा और ताली का प्रयोग करना पड़ेगा जैसे कि पिछले उसमें मैं बता चुकी हूँ किसी भी चीज, किसी भी ताल को बजाने के लिए किस खिस चीज की जरूरत पड़ती है बोल चाहिए हमें उस बोल को बजाने के लिए चिन को दर्शाने के लिए हमें हाथों का इशारा चाहिए इन टिप्स का यूज होगा इस सरीके से तो मैं शुरू करती हूँ हमारी ताल है ताल कहरवा आठ मात्राए बोल जो है ताल कहरवा के वो है धा, गे, ना, ती, ना, के, धी, ना आठ मात्राए हैं तो शुरू करती है धा, गे, ना, ती, ना, के, धी, ना एक बार फिर से देखिए, आठ मात्राएं हैं, धा, पहली मात्रा पर हमारा सम, गे, ना, ती, पाची मात्रा हमारी खाली, ना, ना, के, धी, ना, धा, गे, ना, ती, ना, के, धी, ना, तो इस तरीके से हम बजा रहे हैं ताल, कहरवा, तो ये हमारी ताल थी आठ मात्राओं की अगली जो ताल है उसके बारे में मैं बताती हूँ उस अगली जो ताल है वो है हमारी अभी देखिए ये कितनी मात्राओं की ताल थी आठ मात्राओं की पहले हमने जो ताल की थी वो कितनी मात्राओं की थी छे मात्राओं की अभी मैं को सिर्फ इसका demonstrate कर रही हूं उसके बाद हर एक ताल का आपको पूर्ण रुप से परीचे भी कराया जाएगा दिखा कर मैं आपको इसका परीचे कराऊंगी कि किस तरीके से कौन सी मात्रा किस तरीके से कौन सी ताल में क्या प्रयोग होता है अभी सिर्फ मैं आपको बजा कर कि कौन सी ताल किस तरीके से बजाई जाती है अगली ताल जो आपकी आती है वो आती है आपकी ताल जब ताल अभी हमने क्या की है आठ मात्राओं की कहरवा ताल की है अब हम दस मात्राओं की जब ताल करेंगे जैसे कि बताया मैंने आपको परीचे के अंदर इसमें कितनी ह मात्राएं कितनी आ गई दस मात्राएं आ गई दस मात्राओं में क्या है आपका दो तीन पहले विभाग में दो मात्राएं अगले विभाग में तीन मात्राएं इसी तरीके से उससे अगले विभाग में दो मात्राएं और फिर से तीन मात्राएं इस तरीके से दो तीन दो तीन मात्राओं के हमारे पास च्यार विभाग है अब इसके जो बोल है वो क्या है इसके अंदर जो ताली है आपके भी मैं आपको साथ साथ बजाती जाओंगे आपको पता चलता जाएगा कि कहां कहां हम ताली का प्रयोग कर रहे हैं और कहां कहां हम खाली का प्रयोकर होगी है तो इस मातरा के जो बोल है वो है आपके धीन धीन ना, तीन ना, धीन धिन ना, एक बार, फिर से मैं आपको इनके बोल बता रही हूं धिन ना धिन धिन ना तिन ना धिन धिन ना तो ये हमारी कितनी हो गई दस मात्रा ये हो गई इसको बजाया कैसे जाता है वो आप देखिए और फिर मैं आपको बताऊंगे कि हमने कौन सी मात्रा पर खाली बजाया और कौन सी मात्रा पर हमने ताली को रखा था दिन ना धिन धिन ना तिन ना धिन धिन ना यह हमारी दस मात्राओं की ताल है अब मैंने आपको अच्छे से एक बार अच्छे से फिर बता रही हूँ अब आपको क्या आपने इसमें नोटिस किया कि किस जगे पर मैंने ताली हो जाई और किस जगे पर मैंने हवा में हाथ हिलाया देखे दिन न यानि पहली मातरा पर सम आ गया दिन न दिन न तीसरी मातरा पर हमने क्या किया आपकी दूसरी ताली आई उसके बाद पांच मातरा हो गई उसके बाद हमने किया तिन यानि कि छटी मातरा पर हमने क्या किया हवा में हाथ हिलाया तो यानि छटी मातरा पर क्या है आपकी खाली है तिन ना साथवी मात्रा हो गई धिन यानि कि आठवी मात्रा पर फिर से हमने किसका यूज़ किया ताली का यूज़ किया तिन न धिन धिन न इस तरीके से इसमें हमारे कहां पर ताली हुई और कहां पर आपकी क्या हुई खाली हुई तो देखिए, पहली, तीसरी और आठवी मात्रा पर हमने किसका प्रयोग किया? ताली का प्रयोग किया, और छटी मात्रा पर हमने किसका प्रयोग किया? खाली का प्रयोग किया, फिर से देखिए, एक बार फिर से मैं आपको बता रही हूं, धिन ना, धिन धिन ना, तिन ना, धिन धिन न तो इस तरीके से हमने दो ताल के बारे में अभी बात की पहली हमारी ताल के हरवा ताल थी जो की हमारी आठ मात्राओं की ताल थी अगली जो हमने ताल करी हमने मैंने जो आपको बताया उसका डेमंस्ट्रेटा करके आपको बताया उस ताल का नाम क्या है आपका त भी तपताल ही जो कि दस मात्रां की ताल है तिस्टमा एने गवारणी काफिश्ता है ह्लियों उब का बीऐ यानि तरीख को हैं तो द्याँ कि ने और गोई द्यार्वान है इसे फिर टिना luck द्या physicist पर और आठवी मात्रा पर हमने क्या दिर्शाया है कि हम आपत ताली का यूज होगा और रही खाली की बात तो छटी मात्रा पर हमने क्या बजाया है छटी मात्रा पर हम यूज करेंगे खाली ये बात ही हमारी जपताल के बारे में अगली ताल के बारे में हम बात करते हैं अग अब हम बारा मात्राओं की एक ताल के बारे में बात कर रही है तो एक ताल का परीचे देती हूँ आपको एक ताल के अंदर मात्राओं कितनी हैं बारा मात्रा हैं परन्तु विभाग कितनी हैं छे विभाग हैं हर विभाग में दो मात्राओं का प्रयोग किया गया है दो दो द तो 6 multiplied 2 हो गया, तो आपकी कितनी मात्रा है हो गई, टोटल मात्रा है आपकी क्या हो गई, 12 हो गई, आपके एक ताल के जो बोल हैं, वो हैं, धिन, धिन, धागे, तिर्किट, तू, न, क, त, धागे, तिर्किट, धिन, न, अब देखें, तीसरी और चोथी मात्रा पर, आगे ही वही चीज आगे है, रिपीट भी होगी, देखें, मैंने बोला धिन, धिन, उसके बाद मैंने एक, साथ, दो बोल बोले, धागे, और उसके बाद फिर से मैंने क्या बोला, तिर्किट, पहली मात्रा पर सिर्फ एक बोल है धिन, अभी तक मैंने आपको जो ताल कर वाई हैं, उनमें सिर्फ एक मात्रा पर एक ही बोल करवाया है लेकिन एक ताल के अंदर क्या होता है जैसे ही हमारी तीसरी मात्रा आती है धिन धिन धागे यानि कि तीसरी मात्रा मात्रा एक है लेकिन उस मात्रा पर बोल आपके दो बोले जा रहे हैं जो कि धागे एक साथ बोलना पड़ करने उन दो बोलो को कवर करना है ऐसे ही चोथी मात्रा पर आपका क्या है तिरकित तिर एक अलग बुल है tens pregunt लेकिन ये दोनों बोल एक ही मात्रा पर यूज हो रहे हैं तो हमें इनको तीरकित महीं बोलना होगा घैक साथ देखना है कि मैं किस मात्रा पर ताली बजा रही हूं और किस मात्रा पर मैं खाली बजा रही हूं दिन धिन धागे तिर्किट तू ना क ता धागे तिर्किट धिन ना मैंने आपको 12 मात्राओं की एक ताल को बजा कर दिखाया तो अब आपको नोटीस करना है कि किस किस मात्रा पर कौन सी हमने किस किस मात्रा पर ताली कहां आई है और आपकी खाली कहां आई है देखिए पहली मात्रा पर पांचवी मात्रा पर और नोवी मात्रा पर हम किस का यूज करेंगे ताली का यूज करेंगे पहली पांचवी और नोवी मात्रा पर हम ताली का यूज करेंगे मैं फिर से आपको बजा कर दिखाऊंगे और तीसरी और सात्वी मात्रा पर हमारी खाली लिउज होंगी देखिए मैं पहली मात्रा से शुरू करती हूँ धिन धिन धागे तीसरी मात्रा पर खाली आ गया धिन धिन धागे तिरकेट तू क्या आया एक पहली मात्रा पर ताली आई एक पांच्वी मात्रा पर तू, फिर छटी मात्रा ना, फिर सात्मी मात्रा पर खाली, क, सात्मी मात्रा पर क्या हुआ, खाली, ता, ये आट्मी मात्रा हो गई, धागे, धागे हो गई आपकी नूमी मात्रा, धागे, तिर्किट, सोरी, धिन, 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 धागे, तिर्किट, तू, ना, क, ता, धागे, natALK जाने ताली आगे तिर्किट धिन ना इस तरीके से आपकी क्या बजी हैं आपकी एक ताल है लाश्ट बार फिर से मैं आपको एक बर दुबारा से आपको एक ताल बजा कर दिखार रही है nochmal धिन धिन धागे तिर्किट तू न कदा धागे तिर्किट दिन ना तो इस तरीके से हमने किसका यूज किया है एक ताल के अंदर हाँ आखरी में भी एक मात्रा हमने आपने ध्यान दिया होगा कि लास्ट के अंदर भी क्या हो रही है एक मात्रा और यूज हो रही है ताली की बारा मात्राओं की है तो दिन ना दिन ना यानि कि हम ग्यार ताल है तीन ताल जो की सोला मात्राओं की ताल है पहले इस से पहले हमने बारा मात्रा की ताल की अभी तक हम किन किन ताल को कवर कर चुके हैं दादरा ताल जो की छे मात्राओं की है कहरवा ताल जो की आठ मात्राओं की है जब ताल जो की दस मात्राओं की है एक ताल जो की बा पीचे तीन ताल के अंदर 16 मात्राइं हैं, 16 मात्राओं में 4-4 मात्राओं के 4 विभाग किये गए हैं, यानि के 4 विभाग हैं और हर विभाग में 4 मात्राइं हैं, तो 4 into 4 आपका क्या हो जाएगा, 16 हो जाएगा, इसके अंदर क्या है, सिर्फ एक ही खाली लगता है, आपको प पहले बता दूंगी तो आपको पहले से अंदाजा हो जाएगा आप शायद हो सकता है थोड़ा ध्यान से ना भी जुने अब मैं पहले आपको नहीं बताऊंगी तो आप भी थोड़ा क्यूरियस रहेंगे कि हमें भी देखना है कि किस मातरा पर ताली आ रही है और किस मातरा प हाली में से उच आ रहा है तो शोड़ो करते हैं तीन ताल सोला मात्राओं की ताल है चार चार विभाब डिन धिन धा यह आपकी क्या है सोला मात्राओं की ताल है तीन ताल, तो देखिए इसके अंदर मैंने किसके बारे में बात की धा, धिन, धिन, धा चार मात्राएं हो गई यानि कि पहली मात्रा पर आपका क्या आया था समाया था, उसके बाद फिर से मैंने सीम जो बोल हैं फिर धा दिन दिन दा यानि के फिर से पाचवी मातरा पर धा धिन दिन दा धा यानि के पाचवी मातरा पर आपकी क्या आई पहली और पाचवी मातरा पर आपकी क्या आई ताली आई धा दिन दिन दा धा धिन दिन दा धा यानि के अब आठ माए नोवी मातरा पर आपका क्या आया खाली आया धा तिन तिन ता ता धिन धिन धा नोवी मात्रा के बाद तेरी मात्रा पर फिर से हमने किसको बजाया आपकी ताली को बजाया धा धिन धिन धा धा धिन धिन धा धा तिन तिन ता ता धिन धिन धा तो ये आपकी हो गई तीन ताल तीन ताल के अंदर वच्चों हमने किसके बारे में बात की सोला मात्राओं के बात की तो आगे हम बात करेंगे सोला मात्राओं के बारे में बात की हमने तो यानि कि आज हमने कवर की है हमारी चार ताल हमने कवर की है जो कौन-कौन सी है कहरवा ताल है जब ताल है एक ताल है और तीन ताल है चार मात्राओं के बारे में हमने सिर्फ डेमोंस्ट्रेट किया है आगे मैं इनके परीचे के बारे में और इनका कहां ये गाया जाता है किस तरीके से इनका उप्योग किया जाता है उसके बारे में मैं आपको विस्तार से समझाऊगी तो बच्चों हाथ पर बजाकर मैं आप लोगों को दिखा चुकी हूँ कि कौन-कौन सी ताल को कैसे बजाया जाता है अब हम थ्रेटिकल रूप से इन ताल के एक एक करके विवरन करेंगे तो सबसे पहले मैं बात करती हूँ ताल कहरवा की जिसके अंदर मात्राएं कितनी होती है आठ मात्राएं होती है दो-दो मात्राओं के सोरी चार-चार मात्राओं के दो विभाग होते हैं ताली जो होती है वो हमारी पहली मात्रा पर होती है खाली जो होती है तो वो पाँचवी मात्रा पर होती हैं और इसके परीचे में इस ताल की आठ मात्राएं हैं तथा दो विभाग होते हैं प्रतेक विभाग प्रतेक विभाग चार-चार मात्राओं का है पहली मात्रा पर सम और पांचवी मात्रा पर इसके आपके खाली है इस ताल को भजन, गीत, लोग गीत, आदि के साथ बजाते हैं इसको लिखा कैसे जाना है पेपर में? पेपर में लिखेंगे किस तरीके से? वो भी हम इसके आगी जिकर करेंगे तो इसमें देखिए एक टेबल बनी हुई है आप अच्छे से इसको देख सकते हैं जिसमें मात्रा बोल जिन है चार मात्रा ये हैं, फिर से चार मात्रा ये हैं आठ मात्राओं की ये आपकी ताल बनाई हुई है धागे नाती नाके दीना इसमें आपके उसके पहले नंबर पर क्या लगाया हुआ है सम और पांचवी पर इसमें क्या है आपके ताली लगाई हुई है हमारी अगली ताल है ताल जपताल जपताल दस मात्राओं की ताल है इसके दस मात्रा के बोल है यह ताल गीत खयालगाई की आदी के साथ बजाई जाती है इस ताल के चार विभाग है जो की पहली में दो मात्राओं फिर तीन मात्राओं फिर पुन्ह दो मात्राओं और फिर से हाथ वा में लहरा कर खाली दिखाएंगे। दिन पर ताली मारेंगे अत्य इस ताल की पहली तीसरी और आठवी मात्रा पर ताली और छटी मात्रा पर खाली है किसी भी ताल की पहली मात्रा सम होती है ताली बजाने के स्थान पर ताल के बोल के नीचे ताली संख्या लिखते हैं जैसे इस ताल में cross जो sum के लिए यूज होता है फिर दूसरी ताली के लिए 2 तीसरी ताली के 3 लिखा हुआ है और खाली दिखाने के लिए हम क्या करते हैं मातरा के नीचे 0 का 0 दर्शाते हैं तो ये हमारी जब ताल का विवरन था अब हम देखेंगे कि जब ताल को लिखा कैस तो देखिए दस मात्राइं दी हुई है इसमें पहली मात्रा पर सम है दूसरी पर जो सिंपल हम टिप को यूज करते हैं उंगली के तीसरी मात्रा पर दूसरी ताली है आठवी मात्रा पर तीसरी ताली है और छटी मात्रा पर क्या दिया हुए आपकी खाली दी हुई है तो किस जब ताल दस मात्राइ इसको इस परकार से समझा गया है हमारी अगली ताल है एक ताल उसका जो परीचे हैं उसमें मात्रा पराते हैं कि इस ताल में बारह मात्राइं हैं विभाग इस ताल में 6 विभाग हैं और प्रतेक विभाग में 2-2 मात्राइं हैं ताली इस ताल में पहली, पांचवी, नोवी और ग्यारवी मात्रा पर ताली लगती है तो इस तरीके से कितनी ताली हुई? 4 ताली का इसमें एक ताल में प्रयोग हुआ है और खाली जो है इस ताल में तीसरे और सात्वी मात्रा पर हम किसका यूज करते हैं खाली का यूज करते हैं और यह जो ताल है वह छोटे वह बड़े खयाल में प्रियोग होती है तो यह तो था इसका परीचे अब हम देखेंगे कि ताल को लिखा कैसे जाता है तो एक गुन ल 8, 9, 10, 11, 12, इस तरीके से 12 मात्राओं का हमने प्रयोग किया, 12 मात्राओं में पहले नंबर पर आपका है दिन, जिसके उपर आपकी सम है, धिन, धिन, धागे, उसके उपर खाली है, तिरकेट, जैसे मैंने आपको बताया था, दिखे, धागे और तिरकेट के अंदर क्या हैं, दो दो बोल को एक साथ ही उस किया गया है, तीसरी मातरा पर बोल दो है, प्रन्तु दोनों बोलों को एक ही मातरा के अंदर बोला जाएगा, ऐसे ही आपका तिरकिट है, फिर तू ना, तू पर आपकी अगली ताली है, क, क पर खाली है, ता, धागे, धागे पर आपकी अगली तरीका अगली हमारी जो ताल है अगली हमारी जो ताल है वो है आपकी तीन ताल तीन ताल के अंदर कितरी मात्राइं हैं 16 मात्राइं हैं विभाग 4 हैं ताली जो है वो पहली पांचमी और 13 मात्रा पर है खाली जो है वो 9 मात्रा पर है तीन ताल के अंदर देखिए ये ता इसक तो फर्स्ट कोलम आप मात्रा बोल चिन इस तरीके से बनाएंगे फिर जितने आपकी मात्राओं को डिवाइड किया गया है जैसे जितने विभाग हैं उस हिसाब से हर को एक ब्लोक बनाओगे जैसे पहले विभाग में चार मात्रा हैं दूसरे विभाग में फिर चार मात्रा ह तरीके से चार विभाग हैं और चारो विभाग में चार-चार मात्राएं हैं पहली जो आपका जो सम है वो धा पर आता है धा धिन धिन धा फिर धा पाचवी मात्रा पर दूसरी ताली आती है धिन धिन धा धा जो नोवी मात्रा है उसमें आपको हाथ को हवा में हिलाना है यान तिन तिन ता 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 फिर तेरवी मातरा पर फिर से आपको ताली बजानी है ता धिन धिन धा इन तालों को किस परकार से बजाया जाता है वो मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ ये था इन सभी तालों का विवरन तो आज हमने किन किन तालों के बारे में बात की आज हमने ब अगली वीडियो के साथ अगली वीडियो में कुछ नया लेकर पेश होंगे थेंक यू